पाकिस्तान के बलुष्टिस्तान सूबे की राजधानी कुईटा के उपनगर पालेली में पुलिया टीम के सुरक्षा कर रहे पुलिश वाहन पर आत्मघाती हमला हुआ है इस हमले में कम से कम दो लोगों की मौत हुई है और 24 से अधिक लोग घैल हो गए है आपत जानकरी के अनुसार विस्फोर्ट की चपेट में आये बलुष्टिस्तान के पुंस्टेबुलिरी और जबान पूलिया ड्यूटि पर जा रहे थे ट्यूटा पुलिस के डियाईजी गुलाम अफजर महेसर ने कहा है कि ये एक आत्मघाती हमला था जुसमें 20 से 25 किलो प्रिस्फोर्टक का इस्तमाल किया गया था